नमस्कार, मैं हूं शशि। आइए झारखंड के टॉप 25 प्रमुख खबर जानते हैं।
झारखंड में अब 50 साल वालों को भी मिलेगी वृद्धा पेंशन। झारखंड सरकार ने वृद्धावस्था पेंशन को लेकर बड़ा फैसला किया है। सरकार ने इसके लिए योग्यता आयु 60 से घटाकर 50 साल कर दी है, यानी अब 50 साल की उम्र वाले लोगों को भी वृद्धावस्था पेंशन मिलेगी। इस बात का ऐलान खुद प्रदेश के मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन ने किया है। उन्होंने कहा है कि आदिवासी लोगों को जो वृद्धावस्था पेंशन पहले 60 साल की उम्र से दी जाती थी, उसकी आयु सीमा घटाकर अब 50 वर्ष कर दी गई है। दरअसल हेमंत सोरेन की सरकार को चार साल पूरा हो गए। इसी मौके पर एक कार्यक्रम आयोजित किया गया था, जिसमें सरकार का चार साल का रिपोर्ट कार्ड पेश करते हुए उन्होंने कई बड़े ऐलान किए हैं। उन्होंने कहा, 20 सालों में पिछली सरकार ने करीब 20 लाख लोगों को ही पेंशन दी, लेकिन सोरेन सरकार ने केवल चार सालों में छत्तीस लाख बीस हज़ार लोगों को पेंशन दी है। उन्होंने कहा, आज झारखंड में कई ऐसे घर हैं जहां पिता अंठानवे साल के हैं और बेटा साठ साल का है और दोनों को पेंशन मिल रही है। बुजुर्ग विधवा को भी पेंशन मिल रही है। अब आदिवासी लोगों को भी साठ के बजाय पचास साल की उम्र में पेंशन दी जाएगी। घर घर जाकर कुपोषित बच्चों को किया जाएगा चिन्हित। राज्य भर में मातृ शिशु स्वास्थ्य सुरक्षा को लेकर एक माह का विशेष अभियान चलेगा। मां व शिशु की सेहत सुरक्षा को लेकर बुधवार से झारखंड मातृ शिशु स्वास्थ्य एवं पोषण माह की शुरुआत कर दी गई है। यह अभियान 27 जनवरी तक चलेगा। विशेष अभियान के तहत अगले 27 जनवरी तक राज्य के सभी जिलों में शहरी व ग्रामीण स्तर पर गर्भवती और बच्चों की सामान्य स्वास्थ्य की जांच की जाएगी। अभियान के लिए एएनएम, सहिया और आंगनबाड़ी सेविका के माध्यम से आंगनबाड़ी केंद्रों से लेकर स्वास्थ्य उपकेंद्र स्तर पर सत्र आयोजित किए जाएंगे। सहिया और आंगनबाड़ी सेविका बच्चों को क्रमबद्ध तरीके से सत्र स्थल तक लाने के लिए अभिभावक को प्रोत्साहित करेंगे। साथ ही घर घर जाकर 9 माह से 5 वर्ष तक के लगभग इकतालीस लाख अस्सी हज़ार पाँच सौ तिरानवे बच्चों को विटामिन ए और आईएमए सिरप पिलाई जाएगी। पारा शिक्षकों का सीएम आवास घेराव 10 जनवरी तक स्थगित। झारखंड सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा के नेतृत्व में चल रहा मुख्यमंत्री आवास का अनिश्चितकालीन घेराव 10 जनवरी तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन के निर्देश पर गिरिडीह के विधायक सुदीप कुमार सोनू के साथ राजभवन के पास मोर्चा के प्रतिनिधियों की वार्ता हुई, जिसमें यह निर्णय लिया गया। मोर्चा के नेतृत्व में पारा शिक्षक गुरुवार से अनिश्चितकालीन घेराव पर बैठ गए थे। विधायक ने झारखंड सहायक अध्यापक संघर्ष मोर्चा को आश्वस्त किए कि मोर्चा के शिष्टमंडल की वार्ता 10 जनवरी से पूर्व होगी। सहायक अध्यापकों की वेतनमान समेत अन्य जो समस्याएं सचिव के स्तर की होगी उन्हें विभागीय वार्ता कर निपटारा कराया जाएगा। वहीं जो विषय नीति निर्धारण के स्तर की है उन्हें मुख्यमंत्री के साथ बातचीत कर निदान कराया जाएगा।
सरना कोड को लेकर भारत बंद की पूर्व संध्या पर मशाल जुलूस। सरना कोड लागू करने की मांग को लेकर 30 दिसंबर को बुलाए गए भारत बंद और रेल रोड चक्का जाम की पूर्व संध्या पर झारखंड की राजधानी रांची में मशाल जुलूस निकाला गया। जयपाल सिंह मुंडा स्टेडियम से अल्बर्ट एका चौक तक केंद्रीय सरना समिति, अखिल भारतीय आदिवासी विकास परिषद, आदिवासी छात्र संघ, आदिवासी सेंगेल अभियान एवं कई अन्य आदिवासी संगठन इस मशाल जुलूस में शामिल थे। केंद्रीय सरना समिति के केंद्रीय अध्यक्ष फूलचंद तिर्की ने कहा है कि 15 करोड़ प्रकृति पूजक आदिवासियों को अब तक धार्मिक पहचान नहीं मिली है। वर्षों से आदिवासी सरना कोड की लड़ाई लड़ रहे हैं। धर्म कोड नहीं होने के कारण जबरन प्रकृति पूजक आदिवासियों को हिंदू एवं ईसाई बनाया जा रहा। 15 नवंबर को भारत के प्रधानमंत्री भगवान बिरसा मुंडा के जन्म स्थली उलिहातू आए थे, लेकिन उन्होंने sarna dharma code के बारे में कुछ नहीं कहा। झारखंड सरकार ने पूरे किए चार साल, सीएम हेमंत ने गिनाई उपलब्धियाँ। सीएम हेमंत सोरेन ने झारखंड सरकार की चौथी वर्षगांठ पर मोराबादी मैदान में आयोजित समारोह में चार साल का रिपोर्ट कार्ड पेश किया। इस दौरान एक तरफ जहाँ चुनौतियों के बीच अपनी सरकार की उपलब्धियाँ गिनाई, वहीं राज्य में पूर्व की बीजेपी सरकार पर निशाना साधा। केंद्र की नरेंद्र मोदी सरकार पर उन्होंने कहा है कि आठ लाख गरीबों के आवास के आवंटन को लेकर वे नाक रगड़ते रह गए, लेकिन हमारे हिस्से का आवंटन यूपी को मिल गया। इसके बाद उन्होंने खुद की अबुआ आवास योजना की शुरुआत करने की ठानी, जो कहा है वो करके दिखाएँगे। गरीबों को अबुआ आवास का लाभ देंगे, चाहे जितना समय लग जाए। झारखंड की बेटियों के भविष्य की चिंता करने की जरूरत नहीं है। उन्होंने कहा है कि इसकी जिम्मेदारी हेमंत सोरेन सरकार ने ली है। अब घर में जितनी भी बेटियाँ हैं सभी को सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ मिलेगा। बता दें, रांची में ही चारों तरफ फ्लाईओवर का निर्माण भी हो रहा है। सरकार की छवि खराब करने के लिए राष्ट्रपति के आगमन के वक्त बिजली काट दी जाती है, लेकिन अब ऐसा नहीं चलेगा। झारखंड में एक जनवरी की शाम से बारिश के आसार। झारखंड में इन दिनों न्यूनतम तापमान 11 से 14 डिग्री सेल्सियस रह रहा है। यह सामान्य से 2 से 4 डिग्री अधिक है। झारखंड में दिसंबर माह में दिन में गर्मी से मौसम वैज्ञानिक भी चिंतित हैं। तीस व इकतीस दिसंबर को सुबह में कोहरा छाया रहेगा व दिन में मौसम शुष्क रहेगा, हालाँकि शाम में ठंड बढ़ेगी। मौसम विज्ञान केंद्र ने पश्चिमी विक्षोभ के सक्रिय होने के कारण एक जनवरी की शाम पलामू सहित राज्य के पश्चिमी इलाके में हल्के व मध्य दर्जे की बारिश होने का अनुमान लगाया। पलामू से चला यह बादल दो जनवरी की शाम तक रांची व आसपास के इलाके में छा जाएगा। इससे रांची के कई इलाकों में गर्जन के साथ हल्की बारिश हो सकती है, जबकि तीन व चार जनवरी को पूरे झारखंड में बादल छाए रहने व हल्के व मध्य दर्जे की बारिश होने का अनुमान है। मोदी सरकार के न्यू ईयर गिफ्ट सुकन्या योजना पर मिलेगा ज्यादा ब्याज। केंद्र सरकार ने लोगों को बड़ा तोहफा दिया है। नए साल से पहले शुक्रवार को सरकार ने जनवरी मार्च 2024 तिमाही के लिए सुकन्या समृद्धि योजना, तीन साल की टाइम डिपॉजिट जैसे कुछ छोटी बचत योजना के ब्याज दर को बढ़ावा दिया है।
एक अधिसूचना में केंद्रीय वित्त मंत्रालय ने कहा है कि सुकन्या समृद्धि योजना और तीन साल की टाइम डिपॉजिट योजना के ब्याज में मामूली बढ़ोतरी की गई। वहीं कई स्मॉल सेविंग स्कीम के ब्याज दर को अनचेंज रखा है। केंद्र सरकार ने सुकन्या समृद्धि योजना की ब्याज दर को अब 8.2 फीसदी कर दिया है, जबकि तीन साल की टाइम डिपॉजिट को बढ़ाकर 7.1 फीसदी कर दिया है। बता दें, पहले सुकन्या समृद्धि योजना का ब्याज दर आठ फीसदी और तीन साल की डीटी का ब्याज सात पॉइंट एक फीसदी था। एटीएम से पैसा निकालने वाले साइबर अपराधियों को किया जा सकेगा ट्रैक। झारखंड पुलिस भी अब एटीएम से पैसा निकालने वाले साइबर अपराधियों का इस काम में साइबर अपराधियों को सहयोग करने वालों को ट्रैक कर सकेगी। सीआईडी के डीजी अनुराग गुप्ता गृह मंत्रालय के अधीन काम करने वाले संगठन Indian cyber crime coordination centre के अधिकारियों से मिलकर इस दिशा में काम कर रहे हैं। साथ ही कार्रवाई के लिए एक्शन प्लान तैयार कर रहे हैं। सीआईडी डीजी अनुराग गुप्ता ने बताया है कि पूरे देश में विभिन्न बैंकों के सात से आठ लाख एटीएम का डाटा हासिल कर इसे प्रतिबिंब ऐप में प्रोजेक्ट कर दिया गया है। अब इसके जरिए साइबर अपराधियों को ट्रैक किया जाएगा कि वे पैसा निकालने के लिए कहां और किस एटीएम में जाते हैं। झारखंड के छह सौ बावन लड़के और सात सौ तैंतालीस लड़कियां एक साल से लापता। झारखंड के तेरह सौ पंचानवे लड़के लड़कियां लापता हैं। इनमें से छह सौ बावन लड़के व सात सौ तैंतालीस लड़कियां हैं। सभी एक वर्ष से ज़्यादा समय से लापता हैं। नेशनल क्राइम रिकॉर्ड्स ब्यूरो द्वारा वर्ष 2022 में जारी रिपोर्ट में इसका खुलासा हुआ है। लापता लड़के लड़कियां कहां और किस स्थिति में है, इसकी जानकारी अब तक सामने नहीं आई है। रिपोर्ट में कहा गया है कि वर्ष 2022 में बाईस सौ चौदह लड़के लड़कियां लापता हुए। इनमें से नौ सौ छप्पन लड़के और बारह सौ अड़तीस लड़कियां थी। इससे पहले के वर्षों में लापता हुए चार सौ बहत्तर लड़के व चार सौ छिहत्तर लड़कियों का अब तक पता नहीं चल पाया। वर्ष 2022 में 304 लड़के और 515 लड़कियों को बरामद किया गया था। निशिकांत दुबे पर एफआईआर होने पर आग बबूला हुए बाबूलाल मरांडी। भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष बाबूलाल मरांडी ने गोड्डा के भाजपा सांसद डॉक्टर निशिकांत दुबे के खिलाफ दर्ज एफआईआर का विरोध किया है। उन्होंने कहा है कि देवघर जिले में गौ तस्करों को बांग्लादेश ले जा रहे सैकड़ों पशुधन के साथ पुलिस से पकड़वाने वाले सांसद निशिकांत दुबे पर गुरुवार को एफआईआर किया गया। शुक्रवार को किसी गिरफ्तार अपराधी का फोटो खींचने वाले पत्रकार व देवघर में एफआईआर किया गया। उन्होंने कहा है कि समझ में नहीं आता सरकार किस प्रकार मनमाने तरीके से फैसला ले रही है। चार साल में विरोधियों को सताने और चुप कराने के लिए दो अढ़ाई सौ फर्जी मुकदमा किया गया। ऐसा करने वाले सरकार का भला नहीं चाहते हैं।
हेमंत सरकार के चार साल पूरा होने पर आजसू ने जारी किया रिपोर्ट कार्ड। झारखंड के पूर्व उप मुख्यमंत्री सह आजसू पार्टी के अध्यक्ष सुदेश महतो ने कहा है कि हेमंत सरकार के चार वर्षों के कार्यकाल में न तो नियोजन और न ही नीति पर कोई काम हुआ, न ही सरकार की कोई अच्छी नीयत ही रही। सुदेश ने शुक्रवार को हरमू स्थित पार्टी कार्यालय में हेमंत सरकार के चार वर्षों का लेखा जोखा प्रस्तुत करते हुए इस सरकार की नाकामियां को गिनाया। उन्होंने कहा है कि यह सरकार उसूल की नहीं, वसूली की सरकार रही है। इसका परिणाम यह हुआ है कि कोई भी सरकारी कामकाज बिना पैसे के नहीं होता। सुदेश ने कहा कि नियोजन नीति लागू करने में नाकाम रही इस सरकार की यही उपलब्धियां हैं कि सात लाख लोग सरकारी आंकड़ों में ही बेरोजगार हैं। आठ लाख युवा यहां से पलायन कर गए। चार वर्षों से पारा शिक्षक सड़कों पर हैं। उन्होंने कहा है कि अपने हर वादे पर यह सरकार फेल रही है। पूर्ववर्ती सरकार ने झारखंड की नींव की कमजोर, मंत्री आलमगीर। झारखंड सरकार के चार साल पूरा होने पर ग्रामीण विकास मंत्री आलमगीर आलम ने कहा है कि पूर्ववर्ती सरकार ने झारखंड की नींव कमजोर की है, इसे ब्लीडिंग कमजोर हो रही थी। 2019 में हेमंत सोरेन के नेतृत्व में महागठबंधन की सरकार आने के बाद उसे मजबूत करने लगी है। चार साल से सरकार लगातार लोगों के बीच रहकर काम कर रही है। उन्होंने कहा है कि विपक्षी पार्टियों लोगों को गुमराह करने का काम करती है। उन्नीस सौ बत्तीस पर उनकी स्थिति स्पष्ट नहीं है। सरकार के निर्णय पर बाधा डालने का काम करते हैं। ओबीसी आरक्षण को संयुक्त बिहार के समय ही कम करवा दिया और अब बढ़ाने की मांग करते हैं। आलमगीर आलम ने कहा है कि हेमंत सोरेन के नेतृत्व में दोबारा मिलने आएंगे, जो काम है उसे पूरा करेंगे और जो काम बच रह जाएगा उसे जनता के आशीर्वाद से पूरा करेंगे। नए साल पर रांची के पहाड़ी मंदिर में उमड़ेंगे श्रद्धालु। नौ वर्ष पर रांची के पहाड़ी मंदिर में सुरक्षा के कड़े प्रबंध होंगे। सीसीटीवी कैमरे से निगरानी की जाएगी। बाबा के भक्तों को कोई परेशानी नहीं हो, इसका प्रयास किया जा रहा है। रांची पहाड़ी मंदिर विकास समिति की एक महत्वपूर्ण बैठक शुक्रवार को पहाड़ी मंदिर मुख्य कार्यालय में अध्यक्ष एन एन पांडे की अध्यक्षता में की गई। इसके साथ ही सभी वर्गों का निरीक्षण किया गया। इस दौरान निर्णय लिया गया है कि एक जनवरी को पहाड़ी मंदिर में आने वाले भक्तों को बेहतर सुविधाएं देने के लिए और भीड़ को नियंत्रित करने के लिए विशेष व्यवस्था की जाएगी। सरकार की चौथी वर्षगांठ पर नियुक्ति पत्र को लेकर बोले झारखंड के युवा। Cm Hemant सोरेन ने झारखंड सरकार की चौथी वर्षगांठ पर मोराबादी मैदान में आयोजित समारोह में चार साल का रिपोर्ट कार्ड पेश किया। इस दौरान उन्होंने चुनौतियों के बीच अपनी सरकार की उपलब्धियां गिनाई। उन्होंने कहा कि सरकार ने बड़ी संख्या में नियुक्ति की है और एक क्रम जारी है। अभी बड़ी संख्या में युवाओं की बहाली होगी।
माध्यमिक शिक्षक, दंत चिकित्सक, कोषागार समेत अन्य की नियुक्ति की है। 20 वर्षों में पहली बार बिना किसी विवाद के जेपीएससी का रिजल्ट निकाला है। इसी बीच नियुक्ति पत्र को लेकर युवाओं में प्रसन्नता दिखी। उन्होंने नियुक्ति पत्र पाकर खुशी का इजहार किया। सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि अब परिजनों को झारखंड की बेटियों के भविष्य की चिंता करने की जरूरत नहीं है। इसकी जिम्मेदारी हेमंत सोरेन सरकार ने ली है। अब घर में जितनी भी बेटियां हैं सभी को सावित्रीबाई फुले किशोरी समृद्धि योजना का लाभ मिलेगा। बता दें, सीएम हेमंत सोरेन ने कहा है कि सड़क की समस्या झारखंड में लंबे समय से थी, लेकिन किसी ने इसके समाधान पर काम नहीं किया। आज रांची में ही देखिए चारों तरफ फ्लाईओवर का निर्माण हो रहा है। सीएम हेमंत का विपक्ष पर प्रहार, झारखंड को भाजपा शासन ने बीमारू बनाया। झारखंड सरकार के चार वर्ष पूरा होने पर आयोजित समारोह को संबोधित करते हुए मुख्यमंत्री ने कहा है कि वर्ष 2000 में सरप्लस बजट के साथ जन्मे झारखंड को भाजपा ने बीमारू राज्य बना दिया। डबल इंजन वाली भाजपा सरकार ने 11 लाख गरीबों का राशन कार्ड रद्द कर दिया था। हमारी सरकार ने 20 लाख नए राशन कार्ड बनाकर लोगों को अनाज दिया। अब तो कार्ड धारकों को मुफ्त दाल भी दी जा रही है। राज्य बनने के 20 सालों बाद तक केवल 16 लाख गरीबों को ही पेंशन का अधिकार माना गया था। वहीं अब पिछले चार साल में 36 लाख लोगों को पेंशन योजना का लाभुक बनाया गया। पड़ोसी राज्यों में अढ़ाई सौ से तीन सौ रुपये ही पेंशन दी जाती है, जबकि झारखंड में सभी को एक हज़ार रुपये पेंशन के रूप में मिलते हैं। श्री सोरेन शुक्रवार को मोराबादी में आयोजित राजकीय समारोह में बोल रहे थे। ईडी ने सीएम हेमंत को दिया आखिरी मौका, कहा आपका बयान दर्ज करना है। प्रवर्तन निदेशालय ईडी ने जमीन के मामले में जांच के दौरान बयान दर्ज कराने के लिए मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन को आखिरी मौका दिया है। ईडी ने पत्र लिखकर मुख्यमंत्री को सात दिनों के अंदर बयान दर्ज कराने को कहा है। साथ ही दो दिनों के अंदर ऐसी जगह बताने को कहा है जो दोनों के लिए उपयुक्त हो। ईडी ने इसी सिलसिले में भेजे गए पत्र को सातवां समन करार दिया है। साथ ही जगह से संबंधित सूचना दो दिनों के अंदर लिखित रूप से देने को कहा है। ईडी की ओर से मुख्यमंत्री को लिखे गए पत्र में कहा गया है कि ईडी द्वारा बड़गाई अंचल के राजस्व कर्मचारी भानु प्रताप के मामले में दर्ज ईसीआर संख्या पच्चीस बाई तेईस की जांच की जा रही है। यह ईसीआरआई सरकारी दस्तावेजों में छेड़छाड़ और जालसाजी से संबंधित है। मामले की जांच के दौरान आपका बयान दर्ज करने के लिए छह समन भेजे गए, लेकिन आप एक बार भी ईडी कार्यालय में हाजिर नहीं हुए। इसके लिए आपने निराधार कारण बताते समन के आलोक में आपके हाजिर नहीं होने की वजह से मामले की जांच में अड़चन पैदा हो रही है और जांच प्रभावित है।
सिमडेगा के सिटी बजाओ स्कूल बुलाओ अभियान अब राज्य में होगा लागू। सिमडेगा जिले के सरकारी स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति बढ़ाने के उद्देश्य से शुरू किए गए सिटी बजाओ उपस्थिति बढ़ाओ अभियान का असर दिख रहा है। इस अभियान से न केवल स्कूलों में बच्चों की उपस्थिति बढ़ रही है, बल्कि बच्चों में नेतृत्व क्षमता का भी विकास हो रहा है। राज्य सरकार अब इस कार्यक्रम को राज्य भर में लागू करने जा रही है। सिटी बजाओ स्कूल बुलाओ कार्यक्रम के नाम से इसकी शुरुआत होगी। सिमडेगा में सुबह आठ बजे स्कूल जाने के दौरान गांव टोला में एक एक मॉनिटर के नेतृत्व में स्कूली बच्चे स्कूल ड्रेस पहनकर सीटी बजाते हुए स्कूल जाते हैं।